हिंदू धर्म में Dussehra के त्योहार का विशेष महत्व होता है। इसे बुराई पर अच्छाई की जीत का संकेत माना जाता है। वहीं अगर आप Dussehra के दिन अपराजिता के फूल के कुछ उपाय कर लें तो इससे घर में खुशहाली आ सकती है। आइए जानें इस बारे में। Dussehra को अपराजिता के ग्यारह फूलों की माला बनाएं और इसे घर के मंदिर में चढ़ा दें। ऐसा करने से बृहस्पति मजबूत होता है। मान्यता है कि व्यक्ति का बृहस्पति मजबूत होने पर धन से जुड़ी परेशानियां खत्म होने लगती हैं। साथ ही धन के अन्य मार्ग खुलते हैं। अगर आप Dussehra के दिन नहाने के पानी में अपराजिता के पांच फूल मिलाकर स्नान करें तो इससे उन्नति के मार्ग खुलते हैं। Dussehra के दिन सात फूल मां लक्ष्मी को अर्पित करने के बाद इन्हें अपनी तिजोरी में रख लें। ऐसा करने से धन आकर्षित होता है। एक बर्तन में अपराजिता के फूल रखकर उसे घर के ईशान कोण में रखें। ऐसा करने से घर में खुशहाली आती है और धन के मार्ग खुलते हैं। Dussehra के दिन पूजा के दौरान अपराजिता के फूल देवी देवताओं को अर्पित करें। मुख्य रूप से इसे मां लक्ष्मी के चरणों में जरूर चढ़ाएं। अपराजिता के फूल देवताओं को चढ़ाने से धन के योग बनते हैं। साथ ही इससे घर में सकारात्मक ऊर्जा आने लगती है। Dussehra के दिन अपराजिता के ये उपाय जरूर अपनाएं। अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।